Pandit jawaharlal nehru या सिर्फ jawaharlal nehru, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम सिर्फ jawaharlal nehru के बारे में बात करने वाले हैं। तो jawaharlal nehru इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे और ये काफी नामचीन आदमी थे, लेकिन दूसरी तरफ इनकी एक डार्क साइड भी थी, क्योंकि इन्हीं की वजह से इंडिया के वो हिस्से जो आज के समय में इंडिया के पास होने चाहिए थे वो आज दूसरे देशों में बढ़ चुके हैं। और इन्होंने अपने पूरे पॉलिटिकल करियर में इतनी बड़ी-बड़ी गलतियां की हैं जिसे आज तक इंडिया को चुकाना पड़ रहा है। तो क्या थी वो गलतियां और क्या थी नेहरू की डार्क साइड, आइए जानते हैं।
भारत को पूरी तरह से घेर लिया गया है।
मुझे नहीं अच्छी लगती लाइन चल रही।
तो jawaharlal nehru अपने आप को हिंदू बताते थे, पर उनके जो एंसेस्टर थे वो रियल में सुन्नी मुस्लिम थे। तो नेहरू का जन्म 1889 रेड लाइट एरिया में हुआ था। लेकिन यहाँ पे सवाल ये आता है कि अगर ये मुस्लिम थे तो ये हिंदू क्यों बने? तो इसके ऊपर इनकी बहन कृष्णा हती सिंह का कहना था कि जो उनके दादा थे वो मुगल सल्तनत के एक कोतवाल थे, पर कैसे? क्योंकि उस समय तो हिंदुओं को उतने ऊंचे पद पर रखा ही नहीं जाता था। तो जो उनके दादा थे गंगाधर उर्फ गियासुद्दीन गाजी, अपने नाम के आगे नेहरू खुद से लगाया था, क्योंकि जब अंग्रेजों ने दिल्ली की सल्तनत को हरा दिया था तो वो हिंदू और मुस्लिम महाराजाओं की फौज को खड़ा नहीं होने देना चाहते थे। तो गियासुद्दीन गाजी ने अपने नाम को गंगाधर नेहरू में बदल दिया था। और फिर जब नेहरू बड़े होते हैं तो इनको साथ मिल जाता है गांधी जी का। और फिर जब 1947 में इंडिया को आज़ादी मिलती है तो उस समय jawaharlal nehru इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि इनको बच्चों से बड़ा प्यार था और इसीलिए जिस children's day को 1964 से पहले 20 नवंबर को मनाया जाता था उसे शिफ्ट करके jawaharlal nehru के जन्मदिन मतलब 14 नवंबर को मनाना चालू कर दिया गया था। चलिए ये तो हो गई इनकी लाइफ की वो बातें जिसकी वजह से ये इतने फेमस थे। तो चलिए अब इनकी डार्क साइड की तरफ चलते हैं। तो jawaharlal nehru काफी रंगीन किस्म के इंसान थे। दरअसल इनका अपनी पत्नी कमला नेहरू के अलावा लेडी एडविन माउंटबैटन, पद्माजा, बनारस की श्रद्धा माता के साथ संबंध थे और इसीलिए उन्हें एसटीडी जैसे सेक्सुअल बीमारी की वजह से अपनी जान से हाथ भी धोना पड़ा था। अब एक बार नेहरू ने कहा था कि मुझे लड़ाई झगड़ा नहीं पसंद है और इसलिए जब 1947 में पाकिस्तान ने कश्मीर के ऊपर हमला किया था तो इंडियन आर्मी उन्हें डिफीट कर सकती थी, लेकिन नेहरू ने आर्मी को सीधा सीज फायर करवा दिया था और कश्मीर को एक इंटरनेशनल मुद्दा बनवा दिया था। मतलब अगर तुम्हें लड़ाई झगड़ा नहीं पसंद है तो देश को ही बांट दो। और इसलिए आज कश्मीर में 70 सालों से दंगे फसाद चलते ही आ रहे हैं। अब आज हम अमेरिका और यूके को इस बात के लिए गाली देते हैं कि ये हमें यूएन सीट काहे नहीं ऑफर कर रहे हैं, तो इसके पीछे का रीजन सुनकर आप दंग रह जाओगे।
दरअसल 1950 के टाइम पर अमेरिका ने इंडिया को यूएन सीट ऑफर की थी और अमेरिका चाहता था कि इंडिया यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का एक परमानेंट मेंबर बन जाए, लेकिन नेहरू ने इसे साफ साफ लात मार दी थी और कहा था कि पहले आप चाइना को दे दो, फिर देखा जाएगा। अब चाहे जितना भी आप गाली अमेरिका और यूके को दे दो, सीट तो नहीं मिलने वाली है। अब ऐसे ही नेहरू का एक नारा था कि हिंदी चीनी भाई भाई, और इसी के चलते 1962 वॉर भी लड़ी गई थी, जिसमें इंडिया को एक बुरी हार का सामना करना पड़ा था। ये वॉर कब स्टार्ट हुई थी, क्यों हुई थी, आइए जानते हैं। तो आज के समय में इंडिया और चाइना की दुश्मनी सांप और नेवले के जैसी हो चुकी है, लेकिन साल 1954 में चाइना और इंडिया के रिलेशन काफी अच्छे थे और उस समय नेहरू चाइना के एक दौरे पे भी गए हुए थे और इस समय इंडिया को सबसे ज्यादा खतरा था पाकिस्तान से, क्योंकि उस समय सोवियत और अमेरिका के बीच में कोल्ड वॉर चल रही थी और इस समय अमेरिका के साथ पाकिस्तान ने अपना एक अलाई बना लिया था, तो इंडिया ने भी चाइना के साथ अपना एक अलाई बनाना सही समझा। अब 1950s में जब चाइना ने तिब्बत को कब्जा लिया था, तब दलाई लामा 1959 में अपनी जान बचाकर इंडिया में रेफ्यूजी बनकर आए थे। अब यहीं से होती है वॉर बिगिंस, क्योंकि चाइना को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। और साल 1959 में चाइना इंडिया के लद्दाख वाले हिस्से को कब्जाना चालू कर देता है, वो वहाँ पे रोड बनाना चालू कर देता है। अब यहीं से नेहरू का हिंदी चीनी भाई भाई से भरोसा उठ जाता है। अब धीरे धीरे चाइना मैकमोहन लाइन को भी कब्जाना चालू कर देता है। अब इंडिया अपनी फॉरवर्ड पॉलिसी का यूज करता है, वो अपने सोल्जर्स विथ वेपन अपने बॉर्डर पर भेजना चालू कर देता है और चाइना भी कुछ ऐसा ही करता है। अब चाइना मैकमोहन लाइन के करीब एक छोटी सी जगह थगला रिज पर किसी तरीके से अपने 600 ट्रूप्स भेज देता है। 10 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ सुबह के 8 बजे चाइना के 600 सोल्जर इंडिया के सिर्फ 56 सोल्जर पर हमला कर देता है और फिर साढ़े नौ बजे एक और हमला किया जाता है। लेकिन इंडिया इस वॉर के लिए बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं था, तो इंडिया को इस वॉर से पीछे हटना पड़ जाता है, जिसके बाद ये वॉर ऑफिशियली स्टार्ट हो जाती है। अब 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को जाकर चाइना इंडिया के लद्दाख वाले हिस्से को अपने अंडर में ले लेता है। हालांकि इंडिया का मैकमोहन लाइन वाला हिस्सा मतलब अरुणाचल प्रदेश इंडिया के पास ही रहता है, लेकिन तब भी ये jawaharlal nehru की सबसे बड़ी गलती मानी जाती है। अब ऐसा नहीं है कि इतनी बड़ी गलती से पहले इन्हें किसी ने आगाह नहीं किया था, बल्कि उन्नीस सौ बासठ से पहले कई नेताओं ने इनसे कहा था कि इनकी नीतियां देश के लिए खतरा बन सकती हैं। और तो और भीमराव अंबेडकर ने राज्यसभा में jawaharlal nehru से ये कहा था कि इस गलती की वजह से चाइना हमें एक दिन पूरी तरीके से घेर लेगा। 26 अगस्त उन्नीस सौ चौवन में भीमराव अंबेडकर ने राज्यसभा में ये कहा था कि अब इंडिया को चारों तरफ से घेर लिया गया है, एक तरफ है मुस्लिम देश और दूसरी तरफ है नेहरू, क्योंकि नेहरू ने तिब्बत के ऊपर चाइना का कब्जा मंजूर करके चाइना के बॉर्डर को भारत के और पास लाने में मदद कर दी है।
इसके आगे उन्होंने ये कहा था कि आज भले ही भारत को इससे कोई ज्यादा नुकसान ना पहुंचे, लेकिन आगे ऐसा ना हो इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। और क्योंकि जिसकी आदत आक्रमण करने की होती है वो कभी भी उसे छोड़ नहीं सकता है। अब सुनिए नेहरू की एक और गलती। कोको आइलैंड जो कि कोलकाता से सिर्फ थोड़ी सी दूरी पर है, उसे इन्होंने बर्मा जो कि आज का म्यांमार है उसे तोहफे में दे दिया था और म्यांमार ने इसे चाइना को दे दिया था और इसके चलते चाइना इंडिया के ऊपर काफी कड़ी नजर रखता है। अब ऐसे ही नेपाल के जो नाइनटीन हंड्रेड के राजा थे त्रिभुवन विक्रम शाह, उन्होंने नेहरू से कहा था कि आप नेपाल को इंडिया के साथ जोड़ लीजिए, लेकिन नेहरू ने इस बात से ये कहकर इनकार कर दिया था कि नेपाल आगे चलकर इंडिया के लिए मुसीबत बन जाएगा। लेकिन आज देखो कि कैसे चाइना की आर्मी नेपाल से हम पर नजर रखती है। अब यहाँ पे एक और काफी गर्म मुद्दा है कि jawaharlal nehru गांधी की छत्र छाया में first prime minister of India बने थे। देखिए, भारत को जब आजादी मिली थी उससे एक साल पहले मतलब 1946 में ब्रिटिशर ने ये कहा था कि जो भी कांग्रेस का अध्यक्ष बनेगा वही इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनेगा। अब 1946 में जब कांग्रेस कमेटी की बैठक होती है तो उसमें 15 कैंडिडेट को नॉमिनेट किया जाता है, जो कि नॉमिनेशन करेंगे सरदार पटेल और jawaharlal nehru के लिए। अब सरदार पटेल को 15 में से 12 वोट मिलते हैं और jawaharlal nehru को 0। मतलब कोई भी नहीं चाहता था कि jawaharlal nehru first prime minister of India बने। और अब यहाँ पे एंट्री होती है गांधी जी की, और वो ये सुनकर काफी ज्यादा नाराज होते हैं कि नेहरू को 0 वोट मिला है। अब यहाँ पे वो सरदार पटेल से कहते हैं कि वो अपने सारे नॉमिनेशन वापस ले लें। अब यहाँ पे गांधी जी नेहरू को वोट दिलवाते हैं और उनके हाथ में दे देते हैं इंडिया की नई कमान। अब चाहे जो भी कहो, गांधी जी का इंडिया को बर्बाद करने में एक बहुत बड़ा रोल रहा है। और मुझे तो ये भी लगता है कि जो गोडसे है वो नेहरू को मारने आया था, बट वो थोड़ा रास्ता भटक जाता है। और आज सोचने वाली बात है कि अगर 1947 में इंडिया के first prime minister Sardar Patel बनते तो शायद आज इंडिया का भविष्य कुछ और होता। वैसे आपके इसके ऊपर क्या विचार है कि नेहरू सही थे या गलत, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप सबका धन्यवाद इस वीडियो के साथ जुड़ने के लिए।